सब्सक्राइब कीजिए Techbouy यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए और पाइए हमारे नोटिफिकेशन सबसे पहले।
Friends, I am Aryan और you are watching Techbouy. तो एक भाई ने क्वेश्चन पूछा था, तुम्हारा कितने वीडियो वायरल हुए हैं? तो तीन से चार वीडियो वायरल हो चुके हैं। और दूसरे भाई ने पूछा था, फैक्ट्स नॉलेज वाला कैटेगरी के लिए कैसे हैशटैग कौन-कौन सा वाला खाएंगे तो वायरल होगा। मतलब इनका क्वेश्चन पूछने का मकसद यह था कि कौन-कौन सा हैशटैग यूज करें josh app पर तो हमारा फैक्ट्स वाला वीडियो है जो वो वायरल होगा। तो इसी के टॉपिक पर आज मैं वीडियो बनाने वाला हूँ कि आप josh app पर अगर फैक्ट्स वाले नॉलेज वाले वीडियो बनाते हो तो आपको कौन सा हैशटैग यूज करना है, क्या टाइटल लिखना है और कैसे करना है ताकि आपका वीडियो वायरल हो, उस पर अच्छे व्यूज जाए, लाइक जाए। बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आप अच्छे से टाइटल नहीं लिखते हो josh app पर या फिर कोई भी ऐप हो, कोई भी सोशल मीडिया हो, अगर आप उस पर टाइटल नहीं लिखते, हैशटैग नहीं लगाते तो आपका वीडियो अच्छे से वायरल नहीं होगा और ना ही आपका ग्रोथ होगा आईडी का। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आखिर कौन सा हैशटैग लगाएं। आपको तीन चार हैशटैग पते होंगे, hashtag viral, hashtag for you, ये सब हैशटैग तो लगाते ही हैं हम। और उसके साथ आपको क्या करना है, पहले दो ट्रिक्स बताता हूँ। ठीक है, तो पहला ट्रिक है कि आपका अपना खुद का एक हैशटैग जनरेट करना है, जैसे मैंने पिछली वाली वीडियो पर भी बताया था। ठीक है, तो कौन सा हैशटैग, जैसे कि अगर मेरे चैनल का नाम है Techbouy, तो उसी तरह अगर आप अपने नाम से खोलते हो आईडी तो आपको अपने नाम से एक हैशटैग जनरेट कर लेना है। जैसे अगर मैं हैशटैग Techbouy लगाऊंगा तो मैं हर वीडियोस में एक के बाद जब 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 मैं वीडियोस अपलोड करूंगा तो हैशटैग Techbouy लगाऊंगा। ठीक है, तो आपको भी उसी तरह अपना एक हैशटैग जनरेट कर लेना है। जैसे कि अगर फैक्टीज वीडियो है, अगर वो डालते हैं तो आप देखोगे उनके हर वीडियो में हैशटैग फैक्टीज जरूर लगाते होंगे नीचे, या नहीं लगाते लेकिन पहले लगाते थे। ठीक है, तो हैशटैग फैक्टीज आप वो लगाते हैं। उसी तरह आपका कुछ अपना एक हैशटैग जनरेट कर लेना चाहिए। आप कोई भी सोशल मीडिया पर हो, मीडिया नहीं मीडिया, तो चाहे आप कोई भी सोशल सोशल मीडिया पर हो, चाहे वो जोश हो, mx takatak हो, यूट्यूब शॉर्ट्स हो, तो आपको अपना एक खुद का हैशटैग जनरेट कर लेना है। ठीक है, और दूसरा तरीका कौन सा है वो आपको josh app से ही पता चलेगा कि आखिर कौन सा हैशटैग यूज करें, वायरल हैशटैग्स कौन कौन से। ठीक है, तो इसको मैं थोड़ा सा मोबाइल के स्क्रीन पर जाता हूँ, उसके बाद आपको बताऊंगा। ठीक है, तो अभी चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो सबसे पहले आपको चले जाना है josh App पर। तो अभी मैं josh App पर चले जाता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ josh App पर चला गया और उसके बाद अभी मैं चला जाता हूँ और यहाँ इस तरह ओपन होता है। तो अभी इसको वीडियो को रोक देता हूँ और नीचे आपको दिखेंगे पांच ऑप्शंस। यहाँ होम का ऑप्शन है, सर्च का ऑप्शन है, प्लस का ऑप्शन है, नोटिफिकेशन का ऑप्शन है और आपका आईडी का जो अपना ऑप्शन है, ठीक है। तो अभी मैं आईडी पर चल जाता हूँ, मेरा यहाँ लॉगिन नहीं है, मैं लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैंने लॉगिन कर लिया और आपको दिखेगा यहाँ पर मेरे अड़तीस फ़ैन है, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ व्यूज हैं, जो काफ़ी अच्छा मतलब कि लाइक्स हैं, तो उस पर काफ़ी अच्छा लाइक्स हैं। तो आपको नीचे स्वैप अप करके देखिए दिखा देता हूँ कि मेरे हर वीडियो पर नौ हज़ार, दस हज़ार, नौ हज़ार छः सौ, नौ हज़ार सात सौ, दस हज़ार इस तरह के व्यूज जा चुके हैं, ठीक है। ये देखिए मेरे इस वीडियो पर बारह हज़ार, दस हज़ार व्यूज इस तरह गए हैं। और मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, मैं अभी सबसे नीचे स्वैप अप करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखिए जब मैंने पहला वीडियो अपना डाला था उस पर मेरे सिर्फ एक सौ पंद्रह व्यूज गए और फिर जब मैंने सेकेंड वीडियो डाला तो उस पर दस हज़ार व्यूज गए, ठीक है। और अभी जो मैंने अभी जो तुरंत डाला है वीडियो, ठीक है, उसको ये देखिए मैंने जो अभी जो डाला है उस पर नौ हज़ार छः सौ व्यूज गए और फिर उसके बाद उसके पहले जो डाला था उस पर पंद्रह हज़ार नहीं दस हज़ार एक सौ व्यूज गए, छः सौ व्यूज गए। तो इस तरह के व्यूज जा गए हैं मेरे। कैसे गए ये सब भी बताऊंगा, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले सर्च वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और आपको सर्च वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो मैंने यहाँ पे देखिए पहले मैंने एक फॉलो किया था जो उस ऐप के जो रियल आईडी है उसको आप फॉलो कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको सर्च पर ऑप्शन पर क्लिक करना है और ऊपर जो आपको दिखेंगे हैशटैग्स वो सब आपको यूज करना है, ठीक है। और नीचे जो भी वायरल हैशटैग है वो सबको तो यूज करना ही करना है, ठीक है। जैसे ऊपर आपका हैशटैग जो यहाँ पे सबसे ऊपर जो स्वैप अप करता है उस पर जो हैशटैग्स आ रहे हैं, ठीक है, तो वो सब आप हैशटैग यूज कर लेना। और उसके बाद क्या करना है, मैं आपको एक वीडियो अपलोड करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक वीडियो अपलोड कर लेते हैं। मैं प्लस के आइकन पर अभी क्लिक करता हूँ, अलाउ करता हूँ यहाँ पर, और ये देखिए, और यहाँ पर मैं एक अपना वीडियो चूज कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरा एक भी वीडियो है ही नहीं, किसी और का डाल देता हूँ मैं। अच्छा मैं अपना ही वीडियो डाल देता हूँ, एक सेकेंड आप रुक जाओ सिर्फ। तो ये देखिए अभी मैंने अपने यहाँ पे एक वीडियो ले आया, अब इसको मैं डाल दूँगा, ठीक है। और उस पर मैं आपको उस पर डाल दूँगा वीडियो के डिस्क्रि मतलब कि इस वीडियो को मैं अपलोड करता हूँ और आपको ये भी दिखाऊंगा कि कितने व्यूज़ आए मेरे, ठीक है। और इस पर आपको कुछ इफ़ेक्ट्स उफेक्ट्स यूज कर लेना है ताकि जो ऐप का जो एल्गोरिदम है उसे पता चले कि आपने कुछ इफ़ेक्ट्स यूज किए हैं, फ़िल्टर यूज किए हैं, ताकि आपका वीडियो का ग्रोथ वो बढ़ाए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ये हो गया। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करोगे क्रिएटिंग का ऑप्शन आएगा, मतलब कि, और आपको नीचे जितने भी हैशटैग है ना उन सबको यूज कर लेना है, ठीक है।
तो अभी मैं यहाँ सबको यूज कर लेता हूँ और यहाँ कमेंट का भी ऑप्शन आ गया और अलाउ ड्यूट का भी ऑप्शन तो पहले से था। तो इस पर आपको सबको यूज कर लेना है और आपको और कौन-कौन से हैशटैग यूज करना है, ठीक है। आपको ऊपर एक टाइटल लिखना है बहुत तगड़ा वाला, जिससे और लोगों को लगे कि इस वीडियो में ज़रूर कुछ ना कुछ तो होगा। तो यहाँ पे मैंने इस वीडियो पर मतलब उसी वीडियो से जुड़ा हुआ कुछ बनाना है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ बॉम्बे शहर, क्योंकि मेरा ये वीडियो ऐसा ही टाइप का है कुछ, आप चाहो देखना तो आप जाके देख सकते हो। मैं josh App का लिंक नीचे दे दूँगा अपने आईडी का, ठीक है, क्योंकि मैं वहाँ पे वीडियोज़ डालता ही नहीं हूँ। तो अभी मैंने यहाँ डाल दिया बॉम्बे, सिर्फ डाल देता हूँ यहाँ पर, ताकि किस कोई आए तो उसे पता चले कि किस बारे में वीडियो है और वो रुके और उस वीडियो को पूरा देखें। उसके बाद आपको कौन-कौन से हैशटैग यूज करने हैं, ये देखें, आपको यहाँ पर मैं एक ले लेता हूँ हैशटैग वायरल, आप एक यूज कर लेना, ठीक है, हैशटैग वायरल, क्योंकि ये सबसे वीडियो वायरल हो जाते हैं, ये काफ़ी लोग यूज करते हैं। और हैशटैग फॉर you आप यूज कर लेना, ठीक है। तो आप हैशटैग वायरल और हैशटैग फॉर you use करना। और मैंने जो हैशटैग्स बताए थे वो सबको आपको कॉपी कर लेना है और वो सबको आपको अपने वीडियो में यहाँ पर डाल देना है, ठीक है, ताकि आपका वीडियो बूस्ट करे, वायरल हो। और उसके बाद आपको पोस्ट कर देना है, ठीक है। और इसके बाद मैं पोस्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको ये भी दिखाऊंगा कि मेरे इस पर कितने व्यूज गए हैं, ठीक है। और अभी मैं इसको पोस्ट करता हूँ और ये मैंने पोस्ट कर दिया, इसे टैप हो गया। तो अभी पोस्ट किया मैंने इसे और यहाँ पे पोस्ट हो गया। और अभी देखिए यहाँ पर मेरे सामने देखिए ये एक फैक्ट वीडियो था जो अभी मैंने किया, ठीक है।
देखने में आपको।
पीछे वाला एक फैक्ट वीडियो था, छूट गया गलती से, अब तो वो नहीं आएगा। लेकिन अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि मेरे पर कितने व्यूज आए उस वीडियो पर, ठीक है। वो मेरा खुद का वीडियो था, अभी मैं दिखाता हूँ उसको, ठीक है। ये देखिए मैंने अभी वीडियो डाला था और 521 व्यूज़ आ गए हैं दो मिनट।